विवादों में घिरे मंत्री ने अंततः इस्तीफा दे दिया। आपको बता दें कि कार्तिकेय कुमार लगातार विपक्ष के निशाने पे थे, क्योंकि इनका जो है मामला बिहटा थाना में दर्ज है। पटना के सटे बिहटा थाना में अपहरण का मामला दर्ज है, ऊपर राजू सिंह से अपहरण करने का मामला दर्ज है, जिसको लेकर आज सुनवाई होनी है कोर्ट में, दानापुर कोर्ट में। इससे पहले इन्होंने कार्तिकेय कुमार को मंत्री, कानून मंत्री बनाया गया था, लेकिन जब विवाद में आए तो इनका मंत्रिमंडल में विस्तार हुआ और मंत्री इन्हें गन्ना उद्योग दिया गया। लेकिन अब बीती रात होते होते इन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपना इस्तीफा सौंप दिया है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्यपाल को अनुशंसा भेज दी है। इसको लेकर अब मंत्री पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब उनके पास कोई विभाग नहीं है, अब वो एक एमएलसी के तौर पर हैं कार्तिकेय कुमार उर्फ मास्टर साहब। जी हां, विवादों में घिरे हुए थे जब से लगातार इन्होंने मंत्री पद की शपथ ली तब से लगातार विवादों में घिरे हुए थे और विपक्ष इन पर निशाना साध रहा था। अंततः नीतीश कुमार ने इनका इस्तीफा ले लिया है और इसको लेकर आज कोर्ट में सुनवाई भी होनी है। बिल्डर राजू सिंह के ऊपर इनका अपहरण का मामला दर्ज हुआ था। राजू सिंह के अपहरण के मामले से जुड़ा हुआ था, जिसको लेकर अंततः इस्तीफा दे दिया है इन्होंने और आज ये कोर्ट में पेश होंगे। लगातार विपक्ष के निशाने पे थे, विपक्ष इन पर हमला कर रहा था, जिसको लेकर सत्ता पक्ष के लोग जो है, सत्ता पक्ष के लोगों की बेचैनी बढ़ी और अंततः इनसे इस्तीफा ले लिया गया है। और अब लगातार जो है इनका मामला जो है काफी सुर्खियों में था और इसको लेकर जो इनके वकील थे उन्होंने भी दलील दी थी, लेकिन सारी दलील जो है वो साफ हो गई और उसके बाद जो है अंततः आज इन्हें कोर्ट में पेश होना है। लगातार कार्तिकेय कुमार सुर्खियों में थे, क्योंकि जब से कानून मंत्री बने थे तब से लगातार विपक्ष इनको किसी ना किसी बात को लेकर हमेशा जो है हमलावर था और अंततः आज जो है इन्हें कोर्ट में पेश होना है। और खबर हम आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिर इन्हें कौन से मामले में जो है बिहटा में इन पर केस दर्ज हुआ था। बिहटा में आठ साल पहले हुआ था अपहरण। बिहटा थाना में आठ साल पहले बिल्डर राजीव सिंह उर्फ राजू का अपहरण केस जो है वो गुरुवार को बिहार सरकार के पूर्व मंत्री कार्तिकेय कुमार उर्फ कार्तिक सिंह उर्फ मास्टर साहब की अग्रिम जमानत पर कोर्ट में आज सुनवाई होनी है। और बिहटा कांड संख्या आठ सौ उनसठ दो हज़ार चौदह में अपहरण जिला सत्र न्यायाधीश के तृतीय अदालत में सुनवाई होगी और वो इस केस में प्राथमिकी अभियुक्त हैं, जिसको लेकर कार्तिकेय सिंह के वकील मधुसूदन शर्मा ने कहा कि केस में मेरिट के आधार पर हम कह सकते हैं कि उन्हें अग्रिम जमानत मिलने की उम्मीद है। और हाई कोर्ट के वकील प्रभात भरद्वाज का कहना है कि दो बार उनकी अग्रिम जमानत खारिज हो चुकी है और उम्मीद है कि आज उन्हें जमानत भी मिल जाएगा। आपको बता दें कि कार्तिकेय कुमार लगातार सुर्खियों में थे और जिसको लेकर इनका जमानत जो है कई बार रद्द कर दिया गया था कोर्ट की तरफ से। जमानत की सुनवाई 24 घंटा पहले गन्ना उद्योग मंत्री के कार्तिकेय कुमार ने इस्तीफा दे दिया और बुधवार की सुबह उनका विभाग बदला गया था, लेकिन उसी विधि विभाग को लेकर गन्ना उद्योग विभाग दिया गया, लेकिन बुधवार को देर रात होते होते उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और ये गन्ना उद्योग विभाग जो है आलोक कुमार मेहता मंत्री हैं, उन्हें दिया गया है और इसको लेकर काफी कार्तिकेय कुमार सुर्खियों में थे। आगे की जो अपडेट आएंगे हम अपने दर्शकों से साझा करेंगे। तब तक के लिए आप बने रहे the HD news के साथ।